तो हाय फ्रेंड्स, Majumdar farm से आपका स्वागत है। तो हम ऊपर कितना कॉस्ट आता है और क्या प्रॉफिट क्या लॉस, इसके बारे में भी हम बताएंगे। तो अगर आप ऐसे जाली आप देखा है कि कहीं भी तालाब के ऊपर और कहीं भी देखा है ऐसे प्लास्टिक का जाली, ऐसे भी देखा है आपने। तो हम बात करेंगे पहले तो ये फार्म के अंदर ऐसे जाली लगाना, ये थोड़ा कम कॉस्ट में आ जाता है, मगर आ, इसमें भी काफ़ी अच्छा कॉस्ट लगता है। ये प्लास्टिक का जाली रहता है जो डाला जाता है बम्बू के सहारे या लकड़ी के सहारे। इसमें आप डाल सकते हैं दो हज़ार फार्म, ये वाले में कम से कम बीस हज़ार में आप डाल सकते हैं, मगर इसमें एक दिक्कत है। और पहले इसमें बात बताते हैं आपको कि ये जो पानी के ऊपर डाला गया है, ऊपर पानी के ऊपर मुर्गी पाल रहे हैं और नीचे मांगूर या फिर दूसरा कोई मछली जो बीट मुर्गी का बीट खाते हैं इसको छोड़ा जाता है। मगर इसमें एक बहुत बड़ा तकलीफ़ है, इसमें आप ठंडी कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, ठंडी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा मुर्गी का। गर्मी में भी रात को ठंडी लग जाएगा और सर्दी लगने का चांसेस चांसेस नहीं, मतलब इसमें सर्दी लगेगा ही, क्योंकि इसमें सिर्फ बड़ा मुर्गी थोड़ा बहुत रखा जा सकते हैं, पेरेंट्स मुर्गी छोटे बच्चे से बड़ा करके वजन नहीं ला पाएंगे और बेच भी बेच के फ़ायदा भी नहीं कर पाएंगे इसमें। ये बहुत ख़तरनाक चीज़ है। पानी के ऊपर जाली लगा के तो बिल्कुल नहीं करना चाहिए। नीचे का ठंडी एकदम आप लोग कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, क्योंकि गर्मी के दिन भी रात को मुर्गी को रात में नीचे से जो छाती है इसमें ठंडी लग जाता है, तो इसमें क्या होता है मुर्गी बहुत ज़्यादा बीमार हो जाएगा। तो उसके बाद आता है ये वाला एक है, ये फार्म के अंदर किया जाता है, इसमें बहुत ज़्यादा कॉस्ट आता है। ये करने का आ, सोचा मतलब जो करेगा वो तो पैसा लगा के फंस जाएगा, क्योंकि इसका नीचे से साफ़ करने का भी आ, बहुत ज़्यादा दिक्कत रहता है और बहुत ज़्यादा कॉस्ट आ जाता है। और इसमें तकलीफ़ ये है कि इसमें जो नीचे बीट करेगा उस बीट को साफ़ करना बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो जाता है। ये एफ सी आर अच्छा आ जाता है, मगर इसमें बीट साफ़ करना बहुत अच्छा हो जा तकलीफ़ हो जाता है बहुत ज़्यादा, क्योंकि हर रोज़ गीला वाला बीट कोई नहीं करना चाहेंगे कि इसको साफ़ करना, ये बहुत बड़ा तकलीफ़ हो जाता है। क्योंकि अगर आ, हमारा लकड़ी में बुरादा नीचे फार्म का नीचे बुरादा लकड़ी का बुरादा या फिर कुछ रहा तो वो सूखा रहता है और बीट करने के साथ वो सूख जाता है, ये बहुत अलग चीज़ है। मगर इसमें बहुत एकदम कच्चा रहता है, सूखने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, तो इसमें करना थोड़ा सा मुश्किल आपका रहेगा, बहुत ही ज़्यादा मुश्किल भी रहेगा। कोई कोई करके फिर सोच रहे हैं कि नीचे ही करना अच्छा रहेगा, तो मेरा सजेशन यही रहेगा कि आप नीचे कीजिए, वही अच्छा रहेगा, क्योंकि आप ज़्यादा पैसा खर्चा करने के बाद जब रियलाइज़ होगा कि इसमें तकलीफ़ ज़्यादा हो रहा है साफ़ सफाई का, तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगा। और ठंडी में तो ठंड कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो जाता है, नीचे से हवा आ जाता है और बंद किया तो फिर बास मारने लग जाता है ज़्यादा, इसलिए आप ऐसे कीजिए। वीडियो अगर थोड़ा भी समझ में आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादातर शेयर कीजिए।